बाईलाइन का साथमा RMC Cement नवस्कार, हामी बाईलाइन बाट संचार संजालकू राष्टरी असरिर बनाऊचाउं र सदा गतिसील रहन छाउं समय चक्रमा अनेक घटना होंचन तर आजको घटनाले भोलीको आगमन रोकन सक्दैना बाविस्टेको उज्यालो छेकने कुने परदा होंदैना बिगत का घटनामा घरीने मात्र होएना समाजमा निकास को बाटो उधगाटन गरना तम तयार बाईलाइन परतेक्स रोजगारी पावना नसकने आम जनता को पंक्ति लाई सरकारले गरी हाने बातवन बनाई दिनू परदाश जनतालाई उन्यरको छेमता चिनाई दिनू परदाश गरी हाने जनता का पच्यामा आबाज उठावन शक्योस बनेर आमीले संचार जगत लाई आधार बनाये का हूँ संचार उद्यों आफईमा जनता को पेट बोली हुनू पर छा जनता को आबाज नई संचार हो संचार माद्यम को प्रमुख लक्षय सर्व साधरन जनता मात्र होई न आबाज बीन को पनी मुख पत्र हो संचार माद्यम र नेपाल मा एउटा इस्तो अभ्यास गरीये को थियो आट बर्स अगी की सर्व साधरन जनताले अस्पताल सहकारी संचा बिद्याले चलाये जस्ताई संचार ग्रिह चलाऊना सकला की न शकला 6 बर्सको आंतरिक ग्रिहकारे पची तेसले आकार पायु सेटेडलाइट रए स्टी प्रविदिकु टेलिविजन अब विस्ताराई जन्मने प्रयास मा छा 19 मैना अगी जनता टेलिविजन पूर्ण प्रसारन मा आयो अनलाइन नियुज पर्टल दुई बर्श अगी संचालन में थियो र आजैका दिन देखी अरको भगीनी संस्ता रेडियो जनता 89.1 मेगा हर्जपनी 24 घंटा नियमित प्रसारन मा आयेको छ अर्था 66 जिल्ला का सर्व साधरन कु सामयिक सपना जनता प्रसारन तथा प्रकासन लिमिटेट कु गर्बक था आजकु बाईलाइन मा संचार ग्रिह जनता को बोलीत हुनेई पर छ तर जनता का लागी जनता द्वारा संचार ग्रिह चलाउना सकीयला की नसकीयला भनेरा आट बर्ष अगी कुरियेको कलफणा साखार भएको छ आज हामी अनलाइन टेलिविजन रेडियो संचालन ग्रिह बने का छूँ जनता प्रशारन तथा प्रकासन लिमिटेट जनता द्वारा इस्तापित रशंचालित संचार की रह हो देशका चिंशकी जिलाबाट बेभिन बर्ग पेशामा संगलगन एकजार दुशे भन्दा बड़ी सियर धनिको सामहिक प्रियासमा कमपनी खड़ा भाईको हो सर्ब साधरन रश्रम जिबे बर्गा को स्वामित्त को कमपनी हो मानी सवरलाई संगलषित गरने राजिती कारे करता तथा युवा एबम विद्ध्यार थियरू तपे हैरू सबई मा नेपारी जनतामा जनता द्वारा जनता का लागी मने मूर नारा भुकेको हामरू जनता परशारन तथा परकासन पबलीक लिमीटेड का तरहवाट का हारदी बदायी ग्यापन गरना चाहन श Follow जनता परशारन तथा परकासन लिमीटेड ले चारोटा च्षेत्र मा कामगरी दहाएको छा जनता द्वारा जनता का लागी प्रशारीत जनता टेलिविजन कमपनी को मुख्या आयाम हो SD गुणस्तर मा 24 घंटा प्रशारन होनी जनता टेलिविजन को परिशन प्रशारन 2004 बैसाग 20 गते सुरुभाय को थियो 2004-29 गते जनता टेलिबिजन को नियमित प्रशारन शुरुभायो जनता टेलिबिजन मा नियमित समाचार बुलेटिन संगय तराई मदेशलाई समेटेर मैथली र वजपरी भासा मा पनी समाचार प्रशारन होने करे कुछा राष्ट निर्मान मा लागन परने युवा जनसक्ती रोजगारी र सिच्छा को खोजी मा विदेशी एको छा रयोक करम डर लागदो डंगले बडी रहेको छा लावुरे कमाईले देशको अर्थतंत्र केई समाई चल्ला जस्तोकी अईले चली रहेको छा तरह यसले देशको उत्पादन बड़ाउ देशको अर्थतंत्र सुधरी गर देईन युवा जनसक्ती राई विदेश पलाएन उन बाट रोकन देश बीत्र गरी खाने र देश बीत्र रोजे को विशयमा उच्छ शिचा सम्मा पढ़न पावनने बाता बरन उनु परदाश यस दिशामा स्वंचार मा देमले पनी आफनो तरह बाट ठोसर योजना बद भूमी का खेलनु परदाश जनता प्रकासन तथा प्रकासन लिमिकेट को अर्को महत्तफुन अंग हो जनतासमाचा.com देश बिदेश बाट नेपाली भासामा स्वंचालित अनलाइन मा जनतासमाचा.com सरबाधिक पडिने अनलाइन हो जनता प्रकासन लिमिकेट को अर्को महत्तफुन भागेनी प्रकासन सहस्ता हो रेडियो जनता 99 थपलो 1 मेग हर्च 2015 माग 27 गते बाट रेडियो पुन प्रशारण मा आएकुछ. जनता प्रशारण तथा प्रकासन लिमिकेट को एक बरद हस्ता हो प्रकासन गिरह. जन्मन मा अच्छेर को अच्छे कोश बनावने प्रिया सुरुब प्रकासन गिरह बाट उम्दा पुस्तक घरु प्रकासन खरीन छा. पुस्तक प्रकासन का माध्यम बाट नेपाली वांग मैक को शेवार प्रगती बादी समाज निर्मार क लागी जनता प्रशारण तथा प्रकासन लिमिकेट कृट संकल्पित छा. अज़ा भन्नपर्दा असल पुस्तक प्रकाशन उदेश्य बाटा इस्तापिद संस्तानाई प्रकाशन गिरा हुदाई प्रशारण गिरामा प्रणाद भायको हो दू बर्स अंगी बाटा हामीले जन्तासमाचार.com न्यूज पोटल संचालन मा ले आयों वने 29 महिन अगी जन्ता टेलिविजन संचालन मा ले आयों केई दिन अगी बाटा जन्ता रेडियो 89.1 मेगाहर्ण मा परशारण गरी रहेगा छाँ आउनी केई दिन भित्रई जन्ता टेलिविजन को परशारण HD परवीदी बाटा हुने चा बने आगामी एक बर्श भित्र मा जन्ता रेडियो लाई शातवटी परटेश मा शुनीने बनाऊने चाँ येसे गरी आउनी केई बर्श भित्रई मा अन्ने बिविद कारेकम पनी अंगाडी शार ने चाँ जन्ता का मुद्दा जन्ता के मुखवाट मुखरित हुना पनी जरूरी चा सर्व साधरन को लगानी मा योटा बिशाल रव्यवस्तित संचार ग्रिय को अभ्यास भाईरेको चा प्रसंग बाकी ने चा जन्ता प्रसारन तथा प्रकाशन लिमिटेट सुर्मा प्रकाशन ग्रिया का रुपमा इस्थापित भाय को हो असल पुस्तक प्रकाशन ग्रिया को सपना साकार भाय पची इसलिए टेलीविजन अनलाइन ररेडियो को पनी आकार लिये को हो जनता प्रसारन तथा प्रकाशन लिमिटेट जनता द्वराई स्थाफित संचार ग्रिह हो सम्रिद्धिको पत्मा अग्रसर राष्ट्रलाई सघाउने संबिधान को परिकल्पना अनुसार समाजबात उन्मुक राज्य को निती रा समुनत सामाजिक सम्रजना का लागी जनमत निर्माड गरनी जनता प्रसारन तथा प्रकाशन लिमिटेट को घोशित उदेश्य हो आम जनतार आम नेपाल को बावनालाई गुजेर संचाली तोने संचार गिरियेलाई इस्थापित गरना सकता मात्र देशको राष्टे स्वार्थ पुराउंच भणने हमिला लागयो रखास गरी लोकतंत्र को इस्थापना वाईशके पछी लोकतंत्र का जुन मर्म अरूछन ती मर्म अरूलाई आम नेपाली को बीचमा संदेश मुलक डंगले परभाया गरने कुरा लोकतंत्र का मर्म अरूलाई सबय नेपाली का बीचमा उड़ा सिच्छित गरने कुरा सुचना को मात्र देमले मात्र हैने की ज्यान को मात्र देमले समेट परसार को सार गरने कुरा जनता प्रसारन तथा प्रकाशन लिमिटेट जिम्यवार संचार ग्रिह, जन मुखी सुशासन, जन उत्तरदाई संचार ग्रिह का रुपमा जनता आको प्रतिनिदी संचार ग्रिह बनावनी सपना अनुसार क्रिया शिल्छ नेपाल मा अमरो अस्तो देरे मीडियार चन, तथा पी राष्टियाता को पच्चेर मा बोलने, देश मा उने अनियमी तथा अत्ते चार बस्टा चार को बिरुद्धा मा बोलने मीडियार को अबाब छा निस्पाच्च तथा रा जनपच्चिय रूपले मीडियारू तेसरी इस्तापना बाब को इस्तिति देखिदाई नौ रा आमिले आमरो मीडिया वलाई निस्पाच्च तथा रा परगतिशिल रूपले संचालन गार ने रा स्वास्था गत रूपले कोर्पूरेट प्रोग्रेसिग रूपमा संचालन गार ने उदेश्यका साथ आमिले इस्तापना गरेका हूँ आत्म श्लागा रा आत्म प्रबंचना होईना देश का देखी जानने प्रबुद्ध रा बौधिक बर्ग को मुल्यांकन मा पनी जनता प्रशारन तथा प्रकाशन लिमिटेट अबल दर्जाको संचार सस्थामा सुचिक निद्छ जन्मन मा विश्व सन्यता को अमीट छाप अ प्रशार बारंबार महले अरे को समयमा बेलकी को समयमा जुन आई रहेगो छो तयसमा युगा केटा-केटी ब्रिदा सपकेले किशिम को आखो तुस्ते खिसीम को हुदै ज्या उस रामरों चिंग वरोशा निए अशमांचि अब बिर्ट चित्र वरोबुन तेस ते अबारा समाजबात का अनुयाई हरू जनता प्रसारन तथा प्रकाशन लिमिटेट को नेत्रित तो मासन नियायमा अधारित प्रकाशन लिमिटेट ब्यवस्थापन को अर्जुन द्रिष्टी छा आमरो मुल थीम नाई जनता द्वारा जनता का लागी बननी छा अगीले यो इस्थर्मा पुराउन आमरो दर्शक श्रोता पाठा करूले आमिलाई जती विश्वास गरनों भायो तियो पनी एउटा उधारन नही हो अनि एती आमी एती छोटो समाय माई यो लेबल माँ पुक्षाँ बनेर आमिले बने अफेक्षा गरेगा थिये नौ तियो बने को जनता कई माया ले गरता खेरियो खास गरी आनि दर्शक श्रोतार पाठा करलाई आमी रिधाय देखिने दन्य बाद दिन छों यहार का चाई मार्ग दर्शन लेने आमी अगाडी बडशों जनता प्रसारंत था प्रकासन लिमिटेट राइस का संचार स्वस्ताहरू सदाइब जनता का आबाज मुखरित गरने माधेम होन राज्ये लाई खबरदारी र साजेदारी गरी रहने चा जिम्मेवार पत्रकारिता को आबरन मा प्रसंगा बांकी ने चा जनता प्रसारंत था प्रकासन लिमिटेट को इतियांस आरंबर आगामे यात्रा मात्र जनता जोडिये को बिशे हो जनता को खास संचार गरिया बनावने हामर प्रयास सदाइब रहराने चा एक पटक जनता प्रसारन तथा प्रकाशन लिमिटेट को आरंबा समझों खेरी असल पुस्तक ले जीवन परिवर्तन गर्च भन्नी भावना का साथ पुस्तक प्रकाशन गर्ने उदेशे ले विक्रम संबत 2018 साल मा स्थापना भयको हो माल्स्टोन प्रकाशन तथा प्रसारन लिमिटेट आफनो उदेश्य अनुरूप गहन र ओस्पुर्ण पुस्तक प्रकाशन कार्यमा अगी बर्दै जादा यस कम्पनी ले आफनो क्षेत्रपनी फराकिलो बनावदे लोगे कुछ आफुलाई मोल्धार को नेपाली मीडिया को प्रतिसपर्दी बजारमा उभ्यावनिक ख्रम्मा पुस्तक प्रकाशन को अत्रिक्त 2023-2528 कते कम्पनी को दोस्टों साधरन सबा का दीन बाट जनता समाचार.com संचालन थाले निगरे को थियो जनता द्वारा जनता का लागी भन्ने मोल भावना का साथ जनता काई लगानी मा यवटा जनपक्षिय, राष्ट्रबादी, सोतंत्र, निस्पक्षिय र तटस्थ संचार माध्यम को आवशेक्ता महसूस करी कमपनी ले देहजार जोहत्तर साल असार उनांतिस कते बाट नियमित प्रशारन प्रारंब गरेको जनता टेलेविजन ले छोटो समय में नेपाली दर्श्टकर को विश्वास जितना सफल भाय को सा मुलुक कै पहिलो र अहिले समके नीजिक शेत्र को एकलो सामुदाएक जनता टेलेविजन ले सिमित बेक्तिको लगानी मा संचालन हुने र तीनकै हेत प्रवर्धन मा काम गरने संचार माध्यम को भेड मा प्रिथक पहिचान निर्माड गरना सफल भाय को सा यस टेलिविजन ले सत्य, तत्य, निस्पक्ष, संतुलीत र ततस्थ सुचना संदेश र विचार का साथे शालीन मनुरंजनलाई प्राथमिक्ता दिदै आयको सा पत्रकारिता का क्षेत्रमा लामो समय देखी क्रियाशिल अनुभवी, योग्य र दक्षय पत्रकार हरुले भरिपूर्ण जनता समाचार कक्षय, सदैव गहन र ओजपूर्ण समाचार को खोजी र प्रसारन को अविराम अनुकरणिय अभ्यास जारी छा प्रेथक्र शालिन शैलिका मनो सुचनात्म कारिक्रम हरु जनता टेलिविजन को ब्रांड वहिचान का रुपमा स्थापित भई सके कासन। प्रशारन को दुई वर्ष नपुगदै बेवसाइक रुपमा मासिक रुपमा हुने खर्च र आमदा निलाई बरा बरीमा आगी उत्साहा को खबर हो। लिमिटेड ले यसाई बर्श साथाई प्रदेश मा आफनो प्रादेसिक कारेलाई विस्तार गरी सके को सा। SD मा आरुपांतरन गरने अंतीम तयारी मा सा। करीब दोई वर्श को यो अवधिमा संचार प्रविदी को लोखप्रिय माध्यम समाचार ओनलाईन पोर्टल जनतासमाचार.com संचालन मा रहे को सा। सधही समाचार सबै विचार भनने भावना का साथ संचालित जनतासमाचार.com नेपाल मा पढ़ेने उतकरिष्ट बीस नेपाली समाचार ओनलाईन मा पढ़ना सफल भाये को सा। यो कमपनी को लागी सुखद र गर्व को बिशय हो। प्रकाशन यस कमपनी को अरको महत्तोपुर्ण बिभाग को रुपमा रहे को सा। असल पुस्तक ले जीवन परिवर्तन गर्स भन्ने भावनाले अगी बड़ी रहे को जनता प्रकाशन ले पछिल्लो एक बर्शमा मात्र दुई दर्जन बड़ी पैचारिक, दर्शन, चिंतन रा साहित्तिक पुस्तकरु को प्रकाशन गरी सके को सा। यस्ते यस प्रकाशन ले छपाई तथा प्रकाशन का अलावा सुदेशी तथा विदेशी सबई प्रकाशन का पुस्तकरु वितरन गर्ने र पुस्तकालाई का लागी उचित मुल्ले मा अर्डर बमजीम का पुस्तकरु समेत उपलब्द गराउंदे आहे को सा। कम्पणी को चौथो वार्सिक साधरन सबाको अवसर मा कम्पणी ले आफने रेडियो प्रसारन शुरू कर देशा. FM बैंड को 99.1 MHz मा प्रसारन हुने रेडियो जनता लाई, साच्चिके निपाली जनता को अवाज बोलने रेडियो का रूप मा स्थापिद गरने लक्ष्य लिये को सा. काटमांडो मा 1000 वाट प्रसारन क्षमता बाट सुरू गरिये को रेडियो जनता लाई, एक बर्ष भित्र सबई भंदा बड़ी स्रोताले सुन्ने विशुस्ने रेडियो बनावने महत्वा कांक्ष्य कम्पणी ले राखे को सा. संगय देश का साते प्रदेश मा आफने फ्रिक्वेंसी मा रिले स्टेशन संचालन गर्दे जाने लक्ष्य पनी लिये को सा. जनता द्वारा जनता का लागी प्रशारित मुलुक्कै पहिलो र एक मात्र नीजिक शेत्र को सामुदाइक संचार ग्रिहलाई, नेपाली जनता को मन मस्तिस्कमा सकरात्मक छाप छोडने र उनिहरुले आफनो स्वामित्व महसूस करन पाउने प्रोग्रेसिब कर्परिट ह हाउस का रुप मा स्थापित गरावने जनता प्रशारन तथा प्रकाशन लिमिटड को अभिहान नीरंतर जारी छाड़ी छाओ रेडियो, टेलिविजन, अनलाइन संगय, सामाजिक संजाल मा पनी जनता प्रशारन तथा प्रकाशन लिमिटेड को उधपादन रुचाईये को छा जन मुखी, जन उत्तर दाई, जिम्मिवार संचार कर्मने हामरो मलमंत रहो आगामी दिन मा यहारू संगके सहकारे मा हामी अज्जा जिम्मिवार संचार ग्रिया कारूप मा क्रिया सिल रहने प्रती बदता सैथ फेरी एक पटक सबी मा सुबकामना बार्ण चाहांचों जनता द्वारा, जनता का लागी प्रसारित, जनता टेलिविजन का सवय कारेक्र महरू तपाई जनता समाचार डटकम मा पढ़ना रहेरना सक्न होने छा एसका साथ है तपाई हामिलाई जनता टेलिविजन को टीवाई जीएफ मा 24 घंटा प्रतिक्रिया सुजाव सलहा दिना सक्न होने छा जन भावनामा सदर्मुकाम्र सुदुर्भन्नी सब्द होने ना, मुलुकको माटो जहां छोय पनी राष्ट्र एकई चोटी जागरू कुन्छा यो दुरिभीन आचरण नहीं समाचार हो, बाईलाइन अर्था जिम्मेवार पत्रकारिता राज्य द्रिष्टी मा देश भित्र दुरिय हो देना, नवस्कार बाईलाइन का साथमा RMC Cement